हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टो माई चैनल अलिल वन टीटी, दोस्तों मैं इस वीडियो में बात करने वाली हूँ विद्धाले आवंटन के साथ, जो आपके विद्धाले पदस्थापन पत्र का वित्रन होगा, उससे सम्मंदी सिक्षा विभागने दिया निर्देश, और क आप लोग जाके विद्धाले में पदस्थापन योगदान कर सकते हैं, और जिस दिन आप लोग विद्धाले में योगदान करेंगे, उसी दिन से आपकी जो वेतनमान है वो बननी शुरू हो जाएगी, तो चलिए फ्रेंस बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं क आदेश दिया गया है, उसे पहले जो इस चैनल पर नविजिट कर रहा है, उस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे, ताकि BPSC TRE2 से जुड़ी हुई कोई भी बड़ी छोटी अपडेट का नोटिफिकेशन, सबसे पहले आप तक आपके विद्धाले पदास्थापन, योगद 31.2.24 के द्वारा विहार लोकसिवा आयोगपटना द्वारा प्रकाशित विग्यापन संग्या 27.23 के आलोग में दूतिये चरन के अनुशनशित विद्धाले अध्यापिको योँ विग्यापन संग्या 26.23 के आलोग के प्रतम चरन के पूरक परिक्षा फल से अनुशनशित कूल 1712 विद्धाले अध्यापिकों का विद्धाले पदस्थापन पत्रवितरन दिन्नांग 2223-2323 तक किया जाना है इसे टू DRCC नवादा को चिनीद करते हुए विदी विवस्ता संधारन हे तू अनुरोध किया गया है अध्यापिकों का विद्धाले अध्यापिकों का विद्धाले पदस्थापन पत्रवितरन हे तू दिन्नांग 2223-2323 तक के लिए जिला निवन्धन यह पारामर्श केंद्रे नावादा का चैन किया जाता है अनुमंडल पदाधिकारी नवादा सदर यह अनुमंडल पुलिश पदाधिकारी नवादा सदर को आदेश दिया जाता है कि दिन्नांग 2223-2323 को जिला निवन्धन यह परामर्श केंद्र बुधाल में विधी विवस्ता संधारन हे तू दंडाधिकारी यह पुलिश पदा 2323-2323 को जिला निवन्धन यह परामर्श केंद्र बुधाल नवादा में सभी अवेशक जीवन रक्षा दवाओं के साथ एक एंबुलियम्स की परतिन्यूक्ती करेंगे जिला पदाधिकारी नवादा यह देख सकते हैं 3123 के दिनांक में लेटर को प्रकाशित किया गया है क दो और तीन फरवड़ी को आपके विद्याले पदस्थापन पत्र का वितरन किया जाएगा और इस पत्र के साथ ही जो सिक्षक अभियरती है या जो सिक्षक है वो लोग अपने विद्याले में योगदान करेंगे और उस दिन से उनके वेतनमान की शुरुआत हो जाएगी वीडियो को अंतक्त देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें चैनल सब्सक्राइब करें दोस्तों में शेर करें धन्यवाद